Hello everyone, welcome to Civilstap Himachal. तो आज हम मेन से रिलेटेड अपना इकोनॉमिक्स के करंट अफेयर करने वाले हैं, जिसका नाम है बैंक बोर्ड ब्यूरो। अब ये करंट अफेयर जो है आपका मेंस के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है और प्री के पर्सपेक्टिव से तो इंपॉर्टेंट है ही, क्योंकि इसमें चेंजेस आ रहे हैं। तो जब आपका ये न्यूज़ में आया था, बना था 2016 में, तब भी आपका ये काफ़ी न्यूज़ में रहा था, ठीक है जी। तो ये क्या करता है, इसके क्या फंक्शंस हैं, क्या कॉम्पोजिशन है, ये हम डिस्कस करेंगे। और ये अब न्यूज़ में क्यों है, इसमें क्या चेंजेस आ रहे हैं, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो एज एन एग्जांपल आपका जो बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड, एनपीए से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन आ सकता है, तो आप वहाँ पे इसको मेंशन कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हमारा ये वीकली शेड्यूल है जो आप लोग देख सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट इनिशिएटिव्स आपके इसके अंदर आते हैं। टेन एमसीक्यूज डिस्कस करते हैं हम लोग, ये मेंस करंट अफेयर डिस्कस करते हैं, जैसे कि डिफरेंट टॉपिक्स पे आप देख ही रहे हैं, साइंस एंड टेक पे, आपकी इकोनॉमी पे, कल्चरल इशू पे। तो ऐसे ही आपके डेली करंट अफेयर्स शाम को सवा छः बजे और डिफरेंट इनिशिएटिव्स आप लोग देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वाई इन न्यूज़। तो आपका बैंक बोर्ड ब्यूरो है वो न्यूज़ में क्यों बना है, तो डिस्कस करेंगे। फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है उन्होंने कहा है कि वो एक्सपैंड करेंगी और रीलॉन्च करेंगी बैंक बोर्ड ब्यूरो को। तो इसका क्या मतलब है, वो उसको और रिप्रेजेंटेटिव बनाएगी in terms of insurance sector. तो इंश्योरेंस सेक्टर में अभी जो भी अपॉइंटमेंट्स होती थी तो उसमें इसका इतना से नहीं रहता था, तो ये अब इंश्योरेंस सेक्टर में भी जो है रिप्रेजेंटेशन देगी या फिर वहाँ के भी डिसीजन मेकिंग में हेल्प करेगी इंश्योरेंस सेक्टर को। तो ये हमारा एक्सपैंड हो रहा है, रिवैम्प हो रहा है। अब क्या रिवैम्प हो रहा है, सबसे पहले क्या होगा, आपका न्यू मेंबर ऐड होंगे, ठीक है, जो कि आपके इंश्योरेंस रिलेटेड फील्ड से ही होंगे। सेकंड है एम्पावरमेंट मिलेगी। क्या एम्पावरमेंट मिलेगी, फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है वो लीगली एम्पावर करना चाहता है बैंक बोर्ड ब्यूरो को, क्योंकि अभी उसके पास जो है लीगल एम्पावरमेंट नहीं है अपॉइंट करने की इंश्योरेंस सेक्टर में, ठीक है। जो पब्लिक सेक्टर इंश्योरेंस है वहां पे अपॉइंट करने की इसके पास लीगल जो है पावर नहीं है, तो ये एम्पावरमेंट होगी। तीसरा है रीस्ट्रक्चर किया जाएगा। क्या रीस्ट्रक्चर किया जाएगा, इसका नाम बदला जाएगा और इसका मैंडेट भी चेंज किया जाएगा, जो फंक्शन है, एम्स है, उनमें भी चेंजेस लाए जाएंगे। तो चेंजेस हम क्यों करते हैं, अमेंडमेंट्स हम क्यों करते हैं, ताकि एफिशिएंसी जो है वो बढ़े। ये बॉडी हमारी 2016 में बनी है, तो 2016 से 2022 तक इसने काफ़ी एफिशिएंटली वर्क किया है, बट स्टिल कुछ लकूनाज हमारे रह जाते हैं, उनको कवर करने के लिए, उनको डील करने के लिए ये रिवैम्प प्लान आपका आया है। तो नेक्स्ट है why need for the revamping. तो यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट का ऑर्डर था। Last year Delhi high court ने कहा था कि ब्यूरो जो है वो एक कॉम्पिटेंट बॉडी नहीं है कि वो अपॉइंटमेंट्स में रिकमेंडेशन दे सके, किसकी, पीएसयूज की ऑफ जनरल इंश्योरेंस, ठीक है, जो इंश्योरेंस से रिलेटेड आपकी पीएसयूज है वहां पे नहीं है, क्योंकि उसके पास कोई लीगल वैलिडेशन नहीं है, लीगली वैलिड नहीं है, इसीलिए आपकी एम्पावरमेंट हो रही है, अब उसको लीगल बैकिंग दी जा रही है।
In field of P S Us related to insurance. फिर नेक्स्ट है आपका स्लो रिक्रूटमेंट प्रोसेस। तो अब despite the good work recruitment जो है हायर लेवल की, आपको पता है ये डायरेक्टर्स, डिप्टी डायरेक्टर्स ये अपॉइंट करने में जो है रिकमेंडेशंस देता है। तो despite of the good work भी आपकी ये हाई पोस्ट जो हैं वो खाली रखी गई हैं और उस रेट पे आपकी ये फिल नहीं हुई है। तो ये दो चीज़ें हैं जिनकी वजह से इसको रिवैम्प करने की ज़रूरत पड़ी है। नेक्स्ट देखते हैं हम, ये हमारा है बैंक बोर्ड ब्यूरो के बारे में कि क्या है। तो अब आप अगर आपका प्री में क्वेश्चन ये करंट अफेयर्स में बना रहा और प्री में आपका कुछ क्वेश्चन आया तो कुछ करंट रिलेटेड पार्ट आएगा और कुछ स्टैटिक पार्ट में ऐसे कि कब फॉर्म हुआ, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ऑटोनॉमस बॉडी है या फिर अंडर समथिंग है। तो ये टाइप के क्वेश्चंस आपको यहाँ से आपको स्टेटमेंट्स मिल सकते हैं। फर्स्ट आपका है बैंक बोर्ड ब्यूरो है क्या है, सेल्फ गवर्निंग है और ऑटोनॉमस बॉडी है ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट। तो ये वर्ड्स काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, सेल्फ गवर्निंग है और ऑटोनॉमस है। सेकंड आपका है कि एडवाइजरी अथॉरिटी है, ये भी आपको याद रखना है, जहां पे आपके एमिनेंट प्रोफेशनल्स और ऑफिशियल्स हैं ताकि आपका पब्लिक सेक्टर बैंक्स जो हैं वहां की मैनेजमेंट को और इम्प्रूव किया जा सके। तो आपका बेसिकली क्या है, 2016 में एक इंद्रधनुष प्लान आया था। आपने देखा था कि आपके बैंकिंग सेक्टर है उसकी काफ़ी खराब हालत चल रही थी। आपका एनपीएस थे, एनपीएस आपका क्या होता है, नेट नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। तो अब बैंक क्या करता है, बैंक की सिंपल वर्किंग देखते हैं। बैंक क्या करता है, आपका डिपॉजिट्स लेता है। मैं एज अ डिपॉजिटर बैंक को हंड्रेड रुपीज़ दूंगी। अब बैंक उसमें से हंड्रेड रुपीज़ अपने नहीं रखेगा अपने पास, कुछ पोर्शन रखेगा, मान लो ट्वेंटी रुपीज़ रखा, तो बैंक बाकी के एटी रुपीज़ जो है वो फिर से इकोनॉमी में सर्कुलेट कर लेगा in the form of loans. अब मैं जाऊंगी बैंक के पास मांगने अगर अभी सौ रुपये, तो बैंक के पास वो सौ रुपये नहीं होंगे, ठीक है। तो ये एटी रुपीज़ जो बैंक ने किसी और को दिए हैं, इस पे बैंक इंटरेस्ट भी लेगा। बैंक ने एटी दिए हैं पर वापस बैंक उससे हंड्रेड या one twenty according to the interest rate वापस लेगा। तो क्या होता है कि अब मैं जिसने लोन लिया है वो बैंक के लिए क्या है, एसेट, क्योंकि बैंक को वहां से रिटर्न्स मिलेंगे। एटी रुपीज का वन ट्वेंटी रुपीज वापस मिलेगा। अब ये एसेट्स जिन्होंने लोन लिया है, जब ये क्या करते हैं, रीपेमेंट करना बंद कर देते हैं, जैसे कि आपने देखा ही होगा, तो इनको कहते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट, कि वो लोन जिसने लिया है वो एसेट था बट अब वो परफॉर्म कर ही नहीं रहा है, वो वापस लोन दे ही नहीं रहा है, तो बैंक के लिए वो हो जाते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट। और ये टर्म हम काफी न्यूज में सुनते हैं, एनपीएज। तो ये प्रॉब्लम आपकी आई थी, तो उस टाइम पे आपका ये इंट्रोड्यूस हुआ था। अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, सेंट्रल ऑफिस जो आरबीआई का है मुंबई में, महाराष्ट्र में, वहीं इसका हेडक्वार्टर है। और फर्स्ट अप्रैल 2016 जैसे कि हमने बात की, तब से इसकी फंक्शनिंग स्टार्ट हो गई है। अब ये सेवन पॉइंट स्ट्रैटेजी जो हमारी आई थी इंद्रधनुष, जैसे हमने डिस्कस किया है इंद्रधनुष मिशन, ताकि आपके पब्लिक सेक्टर बैंक बैंक्स जो हैं वो रिवैम्प हो सके, तो उसी में ये भी इंट्रोड्यूस हुआ था। अब फर्स्ट जो बैंक बोर्ड ब्यूरो था ये आपका फरवरी 2016 में सेटअप हुआ था और इसके जो चेयरमैन थे वो थे आपके फॉर्मर सीएजी।
Comptroller and auditor general Vinod Rai, ठीक है, रिटायर्ड। तो ये काफ़ी फेमस है, पूछा जा सकता है आपसे फर्स्ट चेयरमैन कौन थे। फिर आपका क्या है, ये इसने रिप्लेस किया था अपॉइंटमेंट बोर्ड ऑफ गवर्नमेंट। तो इससे पहले आपका अपॉइंटमेंट बोर्ड हुआ करता था ये हाई लेवल पोस्ट को फिल कराने के लिए, एडवाइस करने के लिए, बट इसको चेंज करके आपका बैंक्स बोर्ड एंड ब्यूरो आया था। तो ये हमारी कुछ इन्फॉर्मेशन है इससे रिलेटेड। अब आपकी कॉम्पोजिशन है जो कि कह रहे हैं कि चेंज होने वाली है, आपका नेम भी चेंज होने वाला है, तो देखते हैं क्या होगा। ये एक बार फिर से करंट अफेयर में आएगा जब ये चेंज हो जाएगा। तो अभी उसके लिए हमें ये बेसिक्स पता है, जब आपके करंट अफेयर में फिर से आए तो आप ऐड कर लीजिए और फिर इसमें पोटेंशियल होगा कि आपके एग्जाम में आ सके। तो आपका फर्स्ट क्या है, चेयरमैन होता है, जो हमने देखा कि फर्स्ट जो है वो फॉर्मर सीएजी विनोद राय थे। सेकंड है थ्री एक्स ऑफिशियो मेंबर होते हैं इसमें। फर्स्ट उनमें से कौन है, secretary of department of public enterprise. Second है आपके secretary of department of financial services, और थर्ड है आपके डिप्टी गवर्नर ऑफ आरबीआई। तो अब आपको पता है आरबीआई में एक गवर्नर होते हैं और तीन से चार आपके डिप्टी गवर्नर्स होते हैं, तो उन्हीं में से एक आपके जो है यहाँ के एक्स ऑफिशियल मेंबर हैं। फिर नेक्स्ट है आपके फाइव एक्सपर्ट मेंबर्स भी होते हैं, टू उनमें से प्राइवेट सेक्टर में से होते हैं, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स जो हैं वहां से लिए जाते हैं। तो ये आपकी कॉम्पोजिशन है बैंक बोर्ड ब्यूरो की। तो इसके फंक्शंस क्या होते हैं आपके, तो मेन फंक्शंस हमने यहाँ देखेंगे कि क्या है। सबसे पहले क्या है, पब्लिक सेक्टर बैंक्स जो है उनको असिस्टेंस देगा ताकि वो रीस्ट्रक्चर कर सके अपनी बिजनेस स्ट्रैटेजी। तो ये इसका एक एम है। सेकंड फंक्शन आपका है कि ये बैंक्स को असिस्ट करेगा ताकि बैड लोन से और स्ट्रेस्ड एसेट से डील कर सके, जिनकी हम अभी बात कर रहे थे एनपीएस, तो उनसे डील करने की स्ट्रैटेजीज ये एडवाइस करेगा। थर्ड है आपका कैपिटल कैसे रेज किया जाए या कौन से financial instruments, innovative financial instruments या मेथड्स यूज किए जाए ताकि जो बैंक है उसका प्रॉफिट बढ़ सके। ये भी आपकी रिसर्च और एडवाइस बैंक को करेगा। प्लस आपकी जो गवर्नमेंट की टॉप लेवल अपॉइंटमेंट्स हैं, जैसे फुल टाइम डायरेक्टर्स हैं, नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं, जो कि आपके पब्लिक सेक्टर बैंक्स में होते हैं, उनके लिए रेकमेंड करेगा गवर्नमेंट को। ठीक है, तो अब गवर्नमेंट को यहाँ से रिकमेंडेशन मिलती है बैंक बोर्ड एंड ब्यूरो से। तो यही आपकी न्यूज़ में भी यही था कि आपकी इंश्योरेंस, जो जनरल इंश्योरेंस है वो पब्लिक सेक्टर में, उनके अपॉइंटमेंट की पावर अभी इसके पास नहीं थी, सिर्फ पीएसबीज की थी, तो लीगल बैकिंग उसको दी जाएगी। फिर नेक्स्ट है आपकी प्लान सजेस्ट करेगा कंसोलिडेशन और मर्जर ऑफ बैंक्स के लिए, जहां पे आपके एनपीएस, ग्रॉस एनपीएस ज्यादा है। तो आपने देखा कोई दो बैंक लॉस में जा रहे हैं तो उसको एक तीसरे बड़े बैंक के साथ मर्ज कर देते हैं। अभी रिसेंटली हमने देखा था बहुत बैंक्स का मर्जर हुआ है, वो इसी एडवाइस के ऊपर हुआ है कि जिसका लॉस में जा रहा है या एनपीएस ज़्यादा हो रहे हैं तो उसको एक प्रॉफिट मेकिंग बैंक के साथ आपका मर्ज कर दिया जाता है ताकि उसकी वर्किंग में भी उसको हेल्प मिले। तो ये हमारा बहुत ही लाइव एग्जांपल्स हैं जो हमने देखे हैं अपनी बैंकिंग सेक्टर में। तो बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड आपके ये थे और फंक्शंस थे आपके।
बैंक बोर्ड एंड ब्यूरो के। तो ये हमारे कुछ इनिशिएटिव्स हैं, कुछ फ्री इनिशिएटिव्स हैं, कुछ पेड इनिशिएटिव्स हैं, आप लोग अवेल कर सकते हैं। तो आज के लिए यही टॉपिक है। Thank you so much and have a nice day.